नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
2024 की जंग जीतने के लिए अभी से जुट जाएं सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने देवघर और गोड्डा के पंचायत से लेकर जिला स्तर के कार्यकर्ताओं को दो टूक शब्द में कहा है कि नए साल के पहले दिन से एक एक घर में दस्तक दे, सरकार की योजनाओं से जो लाभ लोगों को मिला है उसे बताएं। 2024 का चुनाव चुनौतीपूर्ण होगा, जिसके लिए अभी से पूरी ताकत से जुट जाएं। भाजपा का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा है कि गाँव में वह नहीं है, इसलिए अभी से बिना समय गंवाए अपने लक्ष्य को पाने के लिए जुटे। मुख्यमंत्री ने कार्यकर्ताओं में जोश भी भरा और लक्ष्य पर चलने का रास्ता भी दिखाया। उन्होंने कहा है कि बिना विराम और आराम किए एक एक दिन का उपयोग करें, क्योंकि भाजपा छल प्रचंड करने वाली पार्टी है, उससे जनता को अभी से अवगत कराना है। आने वाला चुनाव झामुमो पूरी ताकत से लड़ेगा, क्योंकि Jharkhand के स्वाभिमान की रक्षा करना है। हेमंत सोरेन ने कहा है कि यहाँ के लोगों के हक और अधिकार के लिए ही 2019 से अधिक मजबूती से आगामी विधानसभा चुनाव भी लड़ना है। इसकी शुरुआत लोकसभा से ही होगी। लक्ष्य को पाने के लिए वक्त कम है। उपराष्ट्रपति के दौरे को लेकर वायुसेना के 3 हेलीकॉप्टर ने की ट्रायल लैंडिंग। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के 10 दिसंबर को धनबाद दौरे को लेकर शुक्रवार को भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर ने बरहड़वा हवाई अड्डे पर ASL के मानकों के तहत लैंडिंग का रिहर्सल किया। उपराष्ट्रपति रविवार को यहां IIT ISM के 43वें दीक्षांत समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगे। बता दें, DCLR Satish Chandra ने बताया है कि उपराष्ट्रपति के आगमन को लेकर जिला प्रशासन ने शुक्रवार को धनबाद हवाई अड्डे पर विंग कमांडर कैप्टन नंबर 1 M Paliwal के नेतृत्व में एयरपोर्ट सेफ्टी लाइजन के मानकों के तहत भारतीय वायुसेना के 3 हेलीकॉप्टर का हवाई अड्डे पर लैंडिंग का रिहर्सल हुआ। एक एक कर एयरफोर्स के 3 हेलीकॉप्टर हवाई अड्डे पर उतरे। देवघर में आज सीएम हेमंत देंगे 250 करोड़ की सौगात। मुख्यमंत्री शनिवार की दोपहर 1 बजे खिजुरिया स्थित चंदडीह मैदान में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री करीब 200 करोड़ रुपए की पुल व सड़क आदि योजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास करेंगे। साथ ही करीब 50 करोड़ रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण भी करेंगे। इसमें 500 छात्रों के खाते में साइकिल की राशि कुल 14 करोड़ रुपए हस्तांतरित किए जाएंगे। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, मुख्यमंत्री पशुधन योजना सहित JSLPS की सखी मंडल की महिलाओं और लाभुकों के बीच योजनाओं का लाभ देंगे। मुख्यमंत्री ने समाहरणालय संवर्ग के अनुकंपा पर चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र भी देंगे। कार्यक्रम स्थल पर विभिन्न विभागों के स्टॉल बनाए गए हैं, जिसमें लाभुकों को योजनाओं का लाभ दिया जाएगा।
सब्सिडी पर पेट्रोल लेने में रुचि नहीं दिखा रहे लाभुक। राशन कार्डधारियों के लिए सब्सिडी पर पेट्रोल लेने की योजना के लाभ के लिए देवघर जिले के लाभुकों की रुचि कम होने लगी है। योजना की शुरुआत में आवेदकों में होड़ मची थी, जबकि वर्तमान समय में 50 से भी कम लोग आवेदन कर रहे हैं। सरकार ने राष्ट्रीय एवं राज्य खाद्य सुरक्षा से जुड़े लाभुकों को राहत देने के लिए पेट्रोल पर अनुदान देने की योजना 21 जनवरी 2022 को सीएम हेमंत सोरेन ने प्रारंभ की थी। योजना के तहत लाभुक को हर महीने 10 लीटर पेट्रोल पर 25 रुपये प्रति लीटर का अनुदान दिया जाता है। बता दें, योजना की जटिलता के कारण लाभुकों ने आवेदन देना ही बंद कर दिया है। 20 महीने में अब तक इस योजना के तहत 6333 लोगों ने ही पेट्रोल अनुदान योजना का लाभ लिया है। प्री एवं पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए स्कॉलरशिप हेल्पलाइन शुरू। Jharkhand में प्री एवं पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति से संबंधित समस्याओं के समाधान को लेकर स्कॉलरशिप हेल्पलाइन शुरू की गई है। इससे छात्रों को काफ़ी राहत मिलेगी। पहले छात्रवृत्ति से जुड़ी समस्या होने पर छात्र परेशान हुआ करते थे, उन्हें ऑफिस का चक्कर लगाना पड़ता था, लेकिन अब स्कॉलरशिप हेल्पलाइन के जरिए घर बैठे जानकारी ले सकेंगे। बता दें, आदिवासी कल्याण आयुक्त कार्यालय द्वारा इस स्कॉलरशिप हेल्पलाइन की शुरुआत की गई है। इस नई व्यवस्था के अंतर्गत छात्रों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए 3 प्रावधान किए गए। छात्र टोल फ्री नंबर, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया एक्स के जरिए आप अपनी समस्या से अवगत करा सकते हैं। घर बैठे उनकी समस्या का समाधान किया जाएगा। प्री एवं पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति से संबंधित समस्याओं से अब Jharkhand के छात्रों को निजात मिलेगी। छात्रवृत्ति से संबंधित समस्याओं के आसानी से निपटारे को लेकर Jharkhand सरकार के आदिवासी कल्याण आयुक्त कार्यालय ने इसके लिए स्कॉलरशिप हेल्पलाइन शुरुआत की है। Jharkhand में भीषण सड़क हादसा, बच्चों से भरी स्कूल वैन को बस ने मारी टक्कर। Jharkhand में भीषण सड़क हादसा हो गया है। हजारीबाग जिले में बच्चों से भरी एक स्कूल वैन की बस से टक्कर हो गई। इस हादसे में एक छात्र समेत 2 की मौत हो गई है, जबकि 13 बच्चे घायल बताए जा रहे हैं। घटना शुक्रवार सुबह 7:30 बजे की बताई जा रही है। स्कूल ने इस मामले में जानकारी देते हुए बताया है कि यह घटना राजधानी रांची से लगभग 130 किलोमीटर दूर कटमसांडी इलाके में एक रेलवे साइडिंग के पास हुई है। इस दौरान एक बस ने अचानक स्कूल वैन में जोरदार टक्कर मारी। यह हादसा इतना भीषण था कि स्कूल वैन के ड्राइवर की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि 14 बच्चे घायल हो गए। इसमें से 2 गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे थे, जिनमें से एक की इलाज के दौरान मौत हो गई है। डाक विभाग में नौकरी के लिए 3 अभ्यर्थियों ने जमा किया जाली दस्तावेज। भारतीय डाक विभाग में नौकरी हासिल करने के लिए फर्जी दस्तावेज का सहारा लेने का एक मामला सामने आया है। डाक विभाग की ओर से 3 अभ्यर्थियों के मैट्रिक की मार्कशीट सत्यापन के लिए संत जोसेफ उच्च विद्यालय तोरपा भेजी गई थी।
विद्यालय के शिक्षकों ने सत्यापन किया तो तीनों अभ्यर्थियों की मार्कशीट फर्जी निकली है। इन अभ्यर्थियों ने संत जोसेफ उच्च विद्यालय तोरपा की फर्जी मार्कशीट जमा की थी। इनमें Ganga Singh roll number 241, Rohit Kumar roll number 254, Janmajay Singh roll number 235 की मार्कशीट फर्जी निकली है। मार्कशीट में तीनों का अंक 476 फर्स्ट डिवीजन दिखाया गया। वहीं तीनों मार्कशीट में लगी तस्वीर एक ही व्यक्ति की है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान के बाद Jharkhand पर बीजेपी का फोकस। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव जीतने के बाद मोदी के मन में Jharkhand का टारगेट है। चाहे यह टारगेट लोकसभा चुनाव में 14 सीट जीतने का हो या फिर विधानसभा चुनाव में बीजेपी को सत्ता दिलाना। निश्चय ही पीएम मोदी के लिए 2024 के टारगेट में Jharkhand टॉप प्रायोरिटी में होगा। बता दें, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में सत्ता हासिल करने के बाद बिहार, Jharkhand और हिमाचल प्रदेश ही हिंदी पट्टी वाले ऐसे राज्य हैं जहां बीजेपी सत्ता में नहीं है। इन तीनों राज्यों में सबसे पहले Jharkhand में ही विधानसभा चुनाव होना है, इसलिए अब पीएम मोदी का अगला लक्ष्य Jharkhand है। हालांकि यहां पर विधानसभा चुनाव होने से पहले लोकसभा चुनाव भी होने हैं, लिहाजा Jharkhand के लिए लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों के लिए रणनीति लगभग तय मानी जा रही है। गलत जानकारी देकर आर्म्स लाइसेंस लेने वाले रडार पर। राजधानी में हथियार का लाइसेंस लेने वाले 100 से ज़्यादा लोग पुलिस की रडार पर हैं। पुलिस को यह जानकारी मिली है कि राजधानी रांची में कई ऐसे तत्व मौजूद हैं जो लाइसेंसी हथियार का दुरुपयोग कर रहे हैं। पुलिस अब वैसे लोगों का रिकॉर्ड खंगालने में जुट गई है। रांची एसएसपी चंदन सिन्हा के निर्देश पर रडार पर आए व्यक्तियों का पुलिस रिकॉर्ड खंगाल रही है। पुलिस अपने सूत्रों से यह जानने का प्रयास कर रही है कि जिन लोगों के पास लाइसेंसी हथियार हैं, कहीं वे उसके बल पर समाज में अशांति तो नहीं फैला रहे या फिर वह कहीं हर्ष फायरिंग में शामिल तो नहीं रहे हैं। जिले के सभी थाना प्रभारी को निर्देश दिया गया है कि उनके थाना क्षेत्र में जितने भी वैसे लोग हैं जो लाइसेंसी आर्म्स रखते हुए हैं, उनकी गतिविधियों का सत्यापन कर रिपोर्ट तैयार करें। बाबूलाल मरांडी ने की सांसद धीरज साहू की गिरफ्तारी की मांग। इनकम टैक्स द्वारा 300 करोड़ रुपए की बरामदगी के बाद बाबूलाल मरांडी ने कांग्रेस नेता और राज्यसभा सांसद धीरज साहू की गिरफ्तारी की मांग की है। उन्होंने पूरे मामले की जांच की भी मांग की है। बाबूलाल मरांडी ने इस पैसे के तार मुख्यमंत्री आवास से जुड़े होने की आशंका जताई है। बता दें, उड़ीसा में IT छापेमारी में कांग्रेस नेता और राज्यसभा सांसद धीरज साहू के रिश्तेदारों और सहयोगियों के पास से भारी मात्रा में रकम में बरामद होने के बाद Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने धीरज साहू के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर गिरफ्तारी की मांग की है।
1984 के सिख दंगे पीड़ितों को मुआवजा देने में लापरवाही। 1984 के सिख दंगा पीड़ितों को अब तक न्याय के लिए कानूनी लड़ाई लड़नी पड़ रही है। दंगा पीड़ितों को मुआवजा दिलाने और आपराधिक मामलों की मॉनिटरिंग के लिए सतनाम सिंह की ओर से दायर जनहित याचिका पर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्रा की खंडपीठ में सुनवाई हुई। कोर्ट ने इस बात पर नाराजगी जताई कि मुआवजा भुगतान के लिए जारी 15 सितंबर के आदेश के आलोक में राज्य सरकार की ओर से अब तक स्टेटस रिपोर्ट क्यों नहीं दिखाई गई। कोर्ट ने पूछा कि जिला स्तर पर दंगा पीड़ितों को कितना मुआवजा का भुगतान हुआ है। सुनवाई के दौरान बोकारो जिला से जुड़ा मामला प्रमुखता से उठा है। Jharkhand में नकली सोने की बिस्कुट बनाने की फैक्ट्री। पलामू के प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए नकली सोने के बिस्कुट और अवैध हथियार सहित 3 अपराधियों को धर दबोचा है। हथियार और नकली सोने के बिस्कुट बनाने के फैक्ट्री का भी उद्भेदन पुलिस ने किया है। पुलिस के गोपनीय सूत्रों के अनुसार पहले 2 अपराधियों को गिरफ्तार किया गया था, बाद में उनकी निशानदेही पर उनके ही एक अन्य साथी को पकड़ा गया। उसके पास से हथियार भी बरामद किए गए। इस घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस के आला अधिकारी की भी हलचल शुरू हो गई है। चूंकि मामला अवैध हथियार निर्माण व उसकी बिक्री एवं नकली सोने के बिस्कुट बनाने एवं उसकी बिक्री से जुड़ा हुआ है, इस गिरोह के तार अंतर्राज्यीय होने की भी आशंका जताई जा रही है। अमन सिंह हत्याकांड मामला घटनास्थल की हुई नापी। धनबाद मंडल कारा में गैंगस्टर अमन सिंह की हत्या के बाद पुलिस की जांच लगातार चल रही है। सूत्रों ने बताया कि केस आईओ विनय कुमार शुक्रवार को दल बल के साथ घटनास्थल पहुंचे। उन्होंने फीता से पूरे घटनास्थल की नापी की है। देखा कि रितेश यादव उर्फ सुंदर यादव ने कितनी दूरी से गोली मारी है, मरने वाला किस दिशा में था, उस समय रितेश कहाँ था, फिर कैसे गोली मारी गई, सभी पहलुओं की जांच कर दूरी नापी गई। पूरे घटनास्थल की तस्वीर खींच कर रखी गई है। घटनास्थल की जांच के बाद उन्होंने फिर से सीसीटीवी की फुटेज खंगाली। फुटेज में दिख रहे बंदियों की गतिविधियां भी नोट की गई है। पोषण आहार की राशि की साइबर ठगी करने वाले 14 गिरफ्तार। साइबर थाने के पुलिस ने साइबर ठगी आरोपियों की तलाश में बुधवार व गुरुवार को देवघर जिले के देवीपुर, मधुपुर, पथरड़ा, सारवा व मोहनपुर थाना क्षेत्र में सघन छापेमारी की। इस दौरान 14 साइबर आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। सभी आरोपियों से बारी बारी से साइबर थाने में कड़ाई से पूछताछ की गई। इस क्रम में आरोपियों ने बताया है कि वे लोग सरकारी विभाग के आंगनवाड़ी केंद्रों से जुड़े पोषण आहार कोटे के आवंटन में छेड़छाड़ कर उनसे जुड़े उपभोक्ताओं को झांसे में लेकर वैसे बैंक खातों से अवैध निकासी कर लेते थे। पकड़े गए साइबर आरोपियों के पास से पुलिस ने 20 मोबाइल, 26 फर्जी सिम कार्ड, 3 डेबिट कार्ड व 2 पासबुक बरामद किए हैं। धन्यवाद।